Praise the Lord. आज की सुबह के लिए हम प्रभु का धन्यवाद करते हैं कि परमेश्वर ने हमें समय दिया उसकी स्तुति करने का, उसकी आराधना करने का। हम अपने परमेश्वर पिता के नाम को धन्यवाद करते हैं। मेरे प्यारों, आज सुबह जिस विषय पर हम परमेश्वर के वचन से बातचीत करने जा रहे हैं उस विषय का नाम है नम्रता। जी हाँ, नम्रता के विषय में, humility के बारे में या humbleness के बारे में हम बात करें तो आज ये बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है और मैं चाहता हूं जरूर आप इसे सुने, आशीष पाए और अपने जीवन में परमेश्वर की नम्रता का महत्व क्या है और स्वयं की नम्रता प्रभु के सामने कैसे होना चाहिए, उसके क्या-क्या लाभ होते हैं, इन सारी बातों के विषय में परमेश्वर के वचन से आइए आज सुबह हम बातचीत करेंगे। मेरे प्यारों, नम्रता जो है, नम्रता परमेश्वर का दरअसल वास्तविक स्वभाव है। जी हाँ, हमारा परमेश्वर बहुत नम्र है, बहुत नम्र है। बहुत सारे लोग अलग-अलग रूप से या अलग-अलग गुणों से परमेश्वर को देखने का प्रयास करते हैं, परमेश्वर को समझने का प्रयास करते हैं। लेकिन यदि हम बाइबल को ध्यानपूर्वक पढ़े, ध्यानपूर्वक समझे, तो हमें ये समझ में आता है कि हमारे प्रभु का स्वभाव, चाहे आप पुराना नियम समझ लीजिए या नया नियम समझ लीजिए, हमारे प्रभु का स्वभाव बहुत नम्र है। हमारे परमेश्वर का वास्तविक स्वभाव ही नम्र है। आपको याद है प्रभु यीशु मसीह विजयी प्रवेश होता है, यरूशलेम में प्रवेश करते हैं तो वो गधे पर बैठकर आते हैं और कहते हैं कि ये नम्र राजा है, ये नम्र राजा है जो गधी पर या उसके बच्चे पर बैठकर आता है। सचमुच हमारा परमेश्वर बहुत ही नम्र परमेश्वर है। सृष्टि की रचना से लेकर मनुष्य के उद्धार का जो काम किया, ये सारा काम उसने नम्रता से किया है। सृष्टि की रचना जैसे जैसे होती रही, आप देखिए एक एक घटना के विषय में प्रभु की नम्रता के साथ आ, सोचने का या समझने का प्रयास कीजिए। आपको समझेगा कि सारी घटनाएं सृष्टि के बनाने से लेकर प्रभु ने नम्रता के साथ में किया। इतना ही नहीं, जब मनुष्य का उद्धार करने की बारी आई तो हमारा परमेश्वर स्वयं मानव बन गया, मनुष्य बन गया, नम्र बन गया। वचन कहता वो नम्र बन गया और उसने नम्रता के साथ उद्धार का काम किया, नम्रता के साथ सृष्टि की रचना का काम किया। ऐसा हमारा स्वामी है, ऐसा हमारा प्रभु है जिसने नम्रता के साथ अपने कार्य को किया है। मेरे प्यारों, परमेश्वर की नम्रता मनुष्य के लिए हमेशा आशीष का कारण होती है। हालेलुया। कितनी सुंदर बात है कि परमेश्वर की जो नम्रता, उस उसके नम्रता के द्वारा कार्य करने के जो तरीके हैं, ये सारी बातें हमेशा हमेशा मनुष्य के उद्धार का और मनुष्य के जीवन में आशीष का कारण होता है। कुछ वचनों के साथ हम इन सब बातों को समझने का प्रयास करेंगे। मेरे साथ निकालेंगे दूसरा शमूएल अध्याय 22 और वचन 36 निकाल लेंगे हम लोग। मेरे साथ निकालेंगे second Samuel chapter 22 and verse 36। 22 के 36 वर्स में ऐसा लिखा गया है, और तूने मुझको अपने उद्धार की ढाल दी है और तेरी नम्रता मुझे बढ़ाती है। क्या खूबसूरत वचन है। दरअसल दाऊद ने विजय प्राप्त किया था पलिश्तियों के ऊपर में, और जब उसने धन्यवाद का गीत गाया, धन्यवाद का भजन गाया, और उन सारे भजन में, इन सारे गीत में दाऊद जो बातें करता है प्रभु के उपकारों को लेकर, परमेश्वर के द्वारा दी गई विजय को लेकर, और विशेष रूप से मैं आपका ध्यान 36वें वचन की तरफ आकर्षित करना चाहता हूं, जहां लिखा है कि तूने मुझको अपने उद्धार की ढाल दी है। दो अलग-अलग बातें हैं। पहली बात है तूने मुझको अपने उद्धार की ढाल दी है। उद्धार की ढाल का मतलब, ढाल का काम होता है बचाओ, बचाना। ढाल हमेशा सामने से आने वाले तीरों को, सामने से आने वाले वार को उस व्यक्ति को बचाती है ढाल के द्वारा। और परमेश्वर ने क्या ढाल दिया है? उद्धार की ढाल दिया है। मतलब जब परमेश्वर किसी व्यक्ति का संपूर्ण रूप से उद्धार करता है तो इसका यह मतलब होता है कि वो उसके सारे शत्रुओं से उसको बचाता है। इसलिए उसका मीनिंग ये होता है कि उद्धार की ढाल दी है, मतलब मैं उद्धार से लथपथ हूं, मैं उद्धार से भरा हुआ हूं, इसलिए परमेश्वर तू मेरे शत्रुओं को मेरे सामने हरा डालता है और मुझको परमेश्वर तू विजय देता है। तो उद्धार की ढाल दिया है। और दूसरी बात वो कहता है, और तेरी नम्रता मुझे बढ़ाती है। बस ये वाली बात हृदय को टच करने वाली बात है। प्रभु तेरी नम्रता मुझे बढ़ाती है। कई बार हम घमंड कर बैठते कि मैं मेरी बुद्धि से बढ़ रहा हूं, मैं मेरी शक्ति से बढ़ रहा हूं, मैं मेरे कामों से बढ़ रहा हूं। बिल्कुल भी नहीं। जब आप अपनी नजर परमेश्वर की तरफ डालोगे तो आपको यह समझ में आएगा कि परमेश्वर हमारे प्रति कितना नम्र बना हुआ है। सोचो, यदि परमेश्वर क्रोध में आए, क्रोध में रहे, तो हमारा एक एक दिन उसके क्रोध में बीतेगा। एक एक दिन की बात छोड़िए, एक एक पल उसके क्रोध में बीतेगा, क्योंकि हमारा कोई काम ऐसा नहीं है जिससे परमेश्वर को प्रसन्नता हो। हम अक्सर अपने जीवन में, इस मानवीय जीवन में, पृथ्वी पर के जीवन में लगातार हम लोग पाप करते रहते हैं, लेकिन प्रभु ने हमारे पापों को अनदेखा किया, हमारे ऊपर क्रोध नहीं किया, हम पर नम्रता रखी, अपनी दया रखी। वो नम्र बना रहा हमारे प्रति। यही एक वजह है कि उसकी वजह से वो नम्र बना रहा, इसकी वजह से हम बढ़ रहे हैं।
इसलिए दाऊद कहता है तेरी नम्रता की वजह से मैं बढ़ता हूं। अगर प्रभु नम्र ना हो, नम्र प्रभु क्रोध करे तो एक के गलतियों में, एक के अपराधों में मनुष्य को नाश कर दे। बढ़ना तो बहुत दूर की बात है, बात है, वो तो थोड़ा दो कदम चल भी नहीं पाएगा बिना परमेश्वर के अनुग्रह से। तो प्रभु इतना नम्र है, दयालु है। क्या उसका स्वभाव है? वो कहता है मैं तेरे अपराधों को याद नहीं करूंगा। वो कहता है मैंने तेरे अपराधों को अपने पीठ पीछे समंदर में फेंक दिया और दोबारा उस पर ध्यान नहीं लगाऊंगा। प्रभु कहता है पुरानी बातों को मैं भुला दूंगा, पुरानी बातें बीत गई, देखो सब नई हो गई है। वो कहता है बार बार कि बीती बातों को याद मत करो, स्मरण मत करो। इतना दयालु है, इतना नम्रता हमें दिखाता है। मेरे प्यारों, उसी नम्रता के आधार पे हम लगातार बढ़ते हैं, बढ़ते हैं जीवन में, बढ़ते हैं आशीषों में, बढ़ते हैं समृद्धि में, बढ़ते हैं जीवन के तमाम उत्तम कामों में बढ़ते हैं, क्योंकि प्रभु हमारे प्रति नम्र बना रहा है, नम्र बना हुआ है। मैंने इसलिए कहा कि परमेश्वर की नम्रता मनुष्य के उद्धार का या उसके आशीष का कारण होती है। परमेश्वर यही चाहता है कि मनुष्य को वही वो नम्रता सिखाए। एक पिता वो होता है मेरे प्यारों, जैसा वो सीखता है, जैसा वो बढ़ता है, जैसा वो उत्तम बातें पाता है, वही बातें अपने बच्चों को भी सिखाना चाहता है। वो चाहता है कि मेरे बच्चे ऐसा ही सीखे, मैंने बेहतर मार्ग से बातें सीखा है तो मेरे बच्चे बेहतर मार्ग से बातें सीखे। हमारा परमेश्वर इतना नम्र है, इतना नम्र है कि वो खुद चाहता है कि जिसको मैंने बनाया हूं, जिसकी मैंने रचना किया हूं, वो लोग भी इसी प्रकार की नम्रता में बढ़े और नम्रता में सीखे। वो हमें सिखाना चाहता है। देखिए वचन क्या कहता है, वचन बहुत ही प्रसिद्ध है, अ, मत्ती रचित सुसमाचार उसका अध्याय 11 और वचन, अ, उनतीस, ग्यारह उसका उनतीस बहुत प्रसिद्ध वचन है, प्रसिद्ध है। क्या लिखा है वहां पर? लिखा है मेरा जुआ, अ, अपने ऊपर उठा लो और मुझसे सीखो, क्योंकि मैं नम्र और मन में दीन हूं, और तुम अपने मन में विश्राम पाओगे। कहता है प्रभु मुझ, मेरे पास आओ और मुझसे सीखो। 28 वचन बोलता है कि मेरे पास आओ, 29 वचन बोलता है कि मुझसे सीखो। तो सीखना क्या है? वो कहता है कि मैं, मेरे पास आकर सीखो, क्योंकि मैं नम्र हूं और मैं मन में दीन हूं। प्रभु अपनी नम्रता हमें सिखाना चाहता है। प्रभु अपनी नम्रता की बातें हमारे संग बांटना चाहता है। मेरे प्यारों, जैसा वो नम्र है वैसा चाहता है कि हम भी नम्र बने। एक और वचन जो हमें सिखाता है, जहां प्रभु यीशु मसीह ने नम्रता का उदाहरण दिया, यूहन्ना रचित सुसमाचार अध्याय 13 और वचन, अ, 14 और वचन 15। यस, यूहन्ना का सुसमाचार 13 अध्याय वचन 14 और वचन 15। देखिए जहां पर लिखा गया है, यदि मैं, यदि मैंने प्रभु और गुरु होकर तुम्हारे पांव धोए तो तुम्हें भी एक दूसरे के पांव धोना चाहिए, क्योंकि मैंने तुम्हें नमूना दिखा दिया है कि जैसा मैंने तुम्हारे साथ किया है तुम भी वैसा ही करो।
प्रभु का वचन कहता है, मैंने प्रभु और गुरु होकर तुम्हारे पांव धोए हैं। जब मैं गुरु होकर तुम्हारे पांव धोना, धोता, धो सकता हूं, तो तुमने, जो तुम शिष्य हो, तुमने कितना करना चाहिए? तुमने भी एक दूसरे के पांव धोना चाहिए, वरन उससे भी ज्यादा करना चाहिए। उसने कहा मैंने तुम्हें नमूना दिखा दिया हूं। नमूना क्या होता है? एक सैंपल है। जो सैंपल होता है बाकी सब कुछ वैसा होता है। प्रभु यीशु मसीह ने एक सैंपल दिखाया, एक नमूना दिखाया है कि नम्रता ऐसी होती है। दुनिया में ऐसा कोई नहीं है गुरु होकर भी शिष्यों के साथ इतना नम्रता का व्यवहार किया है, शिष्यों के पांव धोए हैं। केवल एक ही गुरु है, एक ही प्रभु है, हमारा यीशु प्रभु, जिसने गुरु होकर भी अपने चेलों के उसने पांव धोए हैं। ये नम्रता का नमूना उसने दिखा दिया है और इसलिए वो चाहता है कि तुम भी मेरे जैसे नम्र बनो, तुम भी मेरे समान नम्र बनो और नम्रता के मार्ग में चलो, क्योंकि वो खुद नम्र है और उसकी नम्रता के आधार पे मनुष्य की बढ़ोतरी होती, जैसे हमने शमूएल में पढ़ लिया। और वही हमारा प्रभु अपने लोगों को, कलीसिया को नम्रता के विषय में सिखाना चाहता है। मेरे प्यारों, कुछ विशेष बातें नम्रता से जुड़ी हुई है, मैं आपको आज सिखाना चाहता हूं। क्या होता है इन सब बातों के बीच में, आइए हम लोग जानेंगे। नम्रता, प्रभु जब नम्रता सिखाने की बात करता है तो याद रखिएगा, आपका सिखाने वाला आपका परमेश्वर है, और वो परमेश्वर है तो उसके तरीके भी अलग रहेंगे, इंसानों के जैसे नहीं रहेंगे, उसके तरीके भी अलग रहेंगे सिखाने के। नम्रता सिखाने का तरीका है प्रभु का कठिनाइयों से गुजारना। समझ लीजिएगा, यह आसान नहीं है, यह आसान नहीं है, लेकिन प्रभु ऐसे ही तरीके इस्तेमाल करता है जिससे कि कलीसिया मजबूत बने, परिपक्व बने। वो ऊपर की, अ, उत-, ऊपर ऊपर की ऊपरी बातों को ज्यादा ध्यान देना चाहता नहीं है, परंतु अंदरूनी बातें, भीतरी बातें जो मजबूती के साथ होती है, उन बातों पर परमेश्वर ज्यादा ध्यान देता है। इसलिए उसके तरीके आसान नहीं होते हैं, उसके काम करने की शैली मनुष्य के जैसी नहीं होती है, उसकी शैली कुछ और है। उसकी शैली है नम्रता सिखाने का तरीका होता है उसका कि कठिनाइयों से गुजारना, अपने लोगों को कठिनाइयों से गुजारना। मेरे साथ निकालेंगे व्यवस्था विवरण उसका आठवां अध्याय, व्यवस्था विवरण उसका आठवां अध्याय और उसका पढ़ेंगे वचन दो और वचन तीन, Deuteronomy chapter eight and verse second and verse third, जहां इस प्रकार से लिखा गया है, और स्मरण रख कि तेरा परमेश्वर यहोवा उन चालीस वर्षों में तुझे सारे जंगल के मार्ग में से इसलिए ले आया है कि वह तुझे नम्र बनाए। जी हां, नम्र बनाए, और तेरी परीक्षा करके यह जान ले कि तेरे मन में क्या क्या है और तू उसकी आज्ञाओं का पालन करेगा वह नहीं। उसने तुझको नम्र बनाया और भूखा भी होने दिया, और वह मन्ना जिसे तूने ना तेरे, तू ना तेरे पुरखा जानते थे वही तुझको खिलाया, इसलिए कि वह तुझको खिलाए सिखाए कि मनुष्य केवल रोटी से नहीं जीवित रहता, परंतु जो वचन यहोवा के मुख से निकलते हैं उन्हीं से वह जीवित रहता है। हालेलुया। प्रभु के वचन में लिखा है कि परमेश्वर ने तुझे 40 साल जंगल में घुमाया, जो 40 साल का सफर था ही नहीं, तब भी 40 साल लगाया, सिर्फ एक बात बताने के लिए, तुझे नम्रता सिखाने के लिए, तेरी परीक्षा भी होने दिया। तुझे नम्रता सिखाने के लिए तेरी परीक्षा होने दिया, तुझे भूखा रहने दिया, तुझे प्यासा रहने दिया, तुझे मुश्किलों से गुजरने दिया, सिर्फ एक बात सिखाने के लिए कि तू नम्र बने और परमेश्वर पर अपना भरोसा रखे। तेरे मन में क्या-क्या बातें उपजती है इस कठिनाइयों के दौरान, वो समझना चाहता है, वो जानना चाहता है, इसलिए उसने कठिनाइयों से अपने प्रजा को, इजराइलियों को गुजरने दिया। क्या लगता है हमें जब हम masihi विश्वास में आगे बढ़ रहे हैं मेरे प्यारों, और हमारा प्रभु इतना नम्र है, कई बार मुझे ऐसा लगता है कलीसिया समझ नहीं पा रही परमेश्वर को। कलीसिया कभी-कभी उग्र स्वरूप ले लेती है। हम भी झगड़ा करेंगे, हम भी लाठियां निकालेंगे, हम भी मारपीट करेंगे, हम भी दंगे फसाद करेंगे। ये काम हमारे प्रभु का नहीं है, ये उसने हमें कभी सिखाया नहीं है। उसने सिखाया लोग तुम्हारे पर अत्याचार करेंगे, करने देना, सहन करना, ये सिखाया है परमेश्वर ने। परमेश्वर ने बदला लेना नहीं सिखाया। कभी-कभी हम भूल जाते हैं हम कौन से प्रभु का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। हमारा प्रभु नम्र है, बहुत नम्र है मेरे प्यारों। इतना नम्र है कि वो अपने चेलों के पांव धोता है, कहता है मैंने तुम्हें सैंपल दिया, नमूना दिखा दिया है, तुम्हें ये सब काम करना है। और अभी हम देख रहे हैं कि जब वो नम्रता पढ़ाने की बातें करता है तो तकलीफों से गुजरने देता है। कई बार हम तकलीफों को सहन करने से मना करते हैं, कई बार पीड़ाओं को सहन करने से मना करते हैं, और हम उसके बारे में बहुत सारी बातें करते हैं। मैं तो इतना विश्वास करता हूं, फिर मेरे जीवन में इतनी पीड़ा है क्यों? मैं तो प्रभु के लिए इतना इतना करता हूं, फिर मेरे जीवन में इतनी समस्या है क्यों? हम बहुत सा-, बार समस्या, पीड़ा और ये वो वो सब बातों की बातें करते हैं, लेकिन क्या कभी आपने सोच के देखा है कहीं ये मेरे प्रभु का वो तरीका तो नहीं है मुझे नम्र बनाने का? मुझे नम्र बनाने के लिए मुझे तकलीफ से गुजरने देगा, मुझे नम्र बनाने के लिए भूखा भी रहने देगा, मुझे नम्र बनाने के लिए मुझे बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करने भी देगा। बाइबल पढ़िए, बाइबल के लोगों का जीवन, जिंदगियां बीत गई उनकी, वे लोग मर गए पर जीवन भर दुख उठाते रहे।
कभी ये नहीं चाहा उन्होंने कि हमारे जीवन में, हमारे जीवन में भी कभी सुख का पल आए, सुख के दिन आए। इब्रानियों ग्यारह पढ़े आपको समझ में आएगा। लोग मरने को तैयार थे, तकलीफों से गुजरने को तैयार थे, सिर्फ खुश थे इस बात को लेकर। मूसा के बारे में लिखा गया बाइबल में कि उसने राजमहल में पाप में रहने से अच्छा समझा कि धर्मियों के संग तकलीफों में रहे, दुखों में रहे। उसने, उसमें उसने आनंद मनाया। मेरे प्यारों, यही होता है, परमेश्वर सिखाना जब चाहता है तो आपको कठिनाइयों से गुजरने देगा। जब आपका जीवन कठिनाई से गुजर रहा है तो समझ लीजिएगा कि मेरा परमेश्वर मुझे नम्र होने के लिए सिखा रहा है और मेरी नम्रता का ट्रेनिंग शुरू हो गया है। ये ट्रेनिंग कोई बाइबल स्कूल में नहीं होता है, ये ट्रेनिंग कोई विशेष पाठशाला में नहीं होता है, ये ट्रेनिंग आपके रोजमर्रा के जीवन में होता है, आपके व्यक्तिगत जीवन में होता है, जो हमारा परमेश्वर इस ट्रेनिंग को लेकर आता है, इस ट्रेनिंग को सिखाता भी है। नम्रता और क्या करती है, इन बातों को हम सीखेंगे। नम्रता और क्या बात सिखाती है, नम्रता और क्या कराती है, इन बातों के विषय में भी आइए हम सीखने का प्रयास करेंगे। दरअसल हमने सीखा था कि नम्रता सिखाने का प्रभु का तरीका है, कठिनाइयों से गुजरने देता है। और दूसरी बात हम सीख रहे हैं कि नम्रता विपत्ति से बचाती भी है। हम्म, ना केवल सिर्फ वो कठिनाइयों से गुजरने देता है, लेकिन बहुत सारी विपत्तियां हमारे पीछे खड़ी रहती है। कभी आपने सोचा नहीं होगा कि हम कई बार बहुत बड़ी मुश्किल में पड़ जाते हैं, बहुत बड़े गंभीर हालातों में से गुजरते, गुजर जाते हैं और बहुत विपत्तियां हमारे सिर पे खड़ी रहती है। विपत्ति से बचने के लिए हम कौन से कौन से रास्ते इस्तेमाल करते हैं? बहुत सारे सांसारिक रास्तों का हम इस्तेमाल करते हैं जिसके द्वारा हम विपत्ति से बचा लिए जाए, विपत्ति से बच जाए। लेकिन कई बार हम नहीं बचते हैं। मैं आपको एक ऐसा उत्तम रास्ता बताना चाहता हूं, एक दुष्ट राजा भी बच गया इस रास्ते से। जी हां, नम्रता एक ऐसी बात है, एक ऐसा स्वभाव है, एक ऐसी घटना है, यदि इसको हमने गंभीरतापूर्वक सीख लिया तो जितनी भी विपत्ति आपके खिलाफ रची गई है, मैं ये नहीं कहना चाहता, लेकिन कहीं भी कभी-कभी हमारे पापों की वजह से भी बहुत सारी विपत्तियां खड़ी हो जाती है, लेकिन उससे बचने का एक मार्ग होता है नम्रता। आप बाइबल देखिए, बाइबल में आपको ऐसे लोग मिलेंगे जब जब उनके जीवन पे संकट आया उन्होंने क्या काम किया, वे राख में बैठ गए, वे पश्चाताप करने बैठ गए और प्रभु ने उनका पश्चाताप सुन के प्रभु ने उनको बचा लिया। निनवे नगर इसके लिए सबसे बड़ा उदाहरण है कि निनवे के लोग पश्चाताप के साथ बैठ गए, नम्र बन गए, जबकि परमेश्वर ने उनको नाश करने का ठान लिया था, नाश करने का ठान लिया था। वे बैठ गए पश्चाताप करने, राख लगा लिया, टाट ओढ़ लिया और प्रभु ने पूरे नगर को बचा लिया मेरे प्यारों। लेकिन एक राजा के विषय में आपको बताना चाहता हूं, और राजा का नाम बताऊंगा तो आपको समझ में आए तो बहुत ही दुष्ट राजा था। जी हां, और इस दुष्ट राजा का नाम था राजा अहाब। ये दुष्ट राजा का नाम था राजा अहाब। क्या आपको लगता है ये अहाब के साथ भी कुछ अच्छा हुआ होगा? क्योंकि बहुत दुष्ट था, इसने बहुत दुष्टता फैलाई, इसने बहुत पाप फैलाया।
परमेश्वर को बहुत दुख पहुंचाया, परमेश्वर को क्रोधित करवाया इस अहाब राजा ने, बहुत काम किया। और जब परमेश्वर ने अपने दास एलिय्याह को उसके पास भेजा ये बातें बताने के लिए कि तेरे जीवन पर, तेरे परिवार पर, तेरे राज्य पर कैसी विपत्ति आने वाली है, कैसे पीढ़ी दर पीढ़ी विपत्ति आने वाली है, ये सारी बताने के लिए परमेश्वर ने अपने दास एलिय्याह को उसके पास भेजा, तब अहाब ने क्या किया, ये सारी बातें, सारी विपत्ति सुनने के बाद मेरे साथ निकालेंगे पहला राजा अध्याय 21 और वचन 28। जी हाँ, first king chapter 21 and verse 28। 28 verse ऐसा कहता है, सुनिए, और यहोवा का यह वचन तिशबी एलिय्याह के पास पहुंचा कि क्या तूने देखा है कि अहाब मेरे सामने नम्र बन गया है। क्या तूने देखा है अहाब मेरे सामने नम्र बन गया है? इस कारण कि वह मेरे सामने नम्र बन गया है, मैं यह विपत्ति उसके जीते जी उस पर ना डालूंगा, परंतु उसके पुत्र के दिनों में मैं उसके घराने पर यह विपत्ति भेजूंगा। हालेलुया। ये विपत्ति का हकदार राजा अहाब था। बोला था उसके, आप ये अध्याय का पढ़ लेंगे, समझ में आएगा आपको। परमेश्वर ने बोला था किस प्रकार की विपत्तियां परमेश्वर अहाब के ऊपर, उसके घराने पर डालने वाला है। लेकिन जैसे ये सारी बातें अहाब राजा ने सुन लिया तो अहाब ने क्या काम किया? अहाब ने अपने कपड़े फाड़े। ऐसा लिखा है वचन में, अहाब ने अपने कपड़े फाड़े, अपने देह के ऊपर में टाट ओढ़ लिया। हाँ, ऐसा लिखा है, टाट ओढ़ लिया। हाँ, 27 वचन बोलता है टाट ओढ़ लिया, उपवास किया, उपवास किया और दबे पांव चलने लगा, डर डर के रहने लगा और बहुत नम्र हो गया, बहुत नम्र हो गया। तब जाके परमेश्वर ने कहा कि जो विपत्ति मैंने सोची इसके घराने पर डालने की, अब ये जो नम्र बन गया है, अब इस पर तो नहीं डालूंगा, लेकिन इसके आने वाले पीढ़ी पर ये विपत्ति मैं डालूंगा। क्या कभी आपने सीखा इन बातों को? मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि जब कभी हम बुराइयों में चलते हैं, बुरे काम करते हैं, घमंड से भरे जा, भर जाते हैं या गलत मार्गों में हम लोग चलते हैं, और उस कारण परमेश्वर कितनी बार हम चोट पहुंचाते हैं, परमेश्वर कितनी बार हम दुखी करते, क्रोधित करते हैं, और परमेश्वर हमारे ऊपर कितनी बार दंड भेजना चाहता है, क्योंकि उसको हमने नाराज किया है, दुख पहुंचाया है। विपत्ति से बचने का मुझे कोई रास्ता नहीं दिखाई पड़ता मेरे प्यारो बाइबल में, कोई रास्ता नहीं। अगर प्रभु बचाए तो प्रभु बचाए, वरना कोई नहीं बचा सकता। लेकिन जब बाइबल ध्यान से पढ़ने के बाद यह समझ में आता है कि कैसे प्रभु ने अपने लोगों को बचाया। किसी की भी बात कर लीजिए आप बाइबल में, दाऊद की बात कर लो, मूसा की बात कर लो, ये राजा आहाब की बात हो रही है, किसी की भी बात कर लीजिए आप, उन लोगों ने सबसे पहला काम किया, नम्र बने, पश्चाताप किया, टाट ओढ़ा, राख लगाया, उपवास किया और झुके रहे प्रभु के चरणों में, नम्र बने रहे प्रभु के चरणों में। यही वाला वो काम था जिसके काम के कारण परमेश्वर ने उन तकलीफों को जो उसको पहुंचाई थी उसको तक परमेश्वर थोड़े टाइम के लिए छिपा देता है, दूर कर देता है, क्योंकि तू नम्र बना है।
church, आज जरूरत है हमें नम्र बनने की, झुकने की जरूरत है आज प्रभु के सामने। हमने बहुत घमंड की बातें कर ली है, बहुत परमेश्वर को दुख पहुंचाया, बहुत तकलीफ पहुंचाई, और उस कारण कलीसियाओं पर, परिवार पर विभिन्न प्रकार की मुश्किलें और समस्याओं को देख पा रहे। लेकिन यदि आज कलीसिया घुटने टिका दे, यदि आज कलीसिया नम्र बन जाए, प्रभु के पास घुटनों पर आ जाए, टाट ओढ़ ले, तो निश्चय परमेश्वर इस विपत्ति से आपको बचा सकता है। बात केवल कलीसिया की नहीं है, बात परिवार की भी है, बात व्यक्तिगत जीवनों की भी है। यदि आपने प्रभु की नजर में अपराध किया है, दूसरा कोई रास्ता मुझे दिखाई नहीं पड़ता। एक ही रास्ता बाइबल बताती है, नम्र बन, नम्र बन, नम्र बन, पश्चाताप कर और प्रभु के सामने झुक जा, निश्चय परमेश्वर दया करेगा। बाइबल कहती है उसकी करुणा बहुत बड़ी है, उसकी दया सदा की है, वो उस अपनी दया के लिए माहिर है हमारा परमेश्वर। हालेलुया। इतना दयालु परमेश्वर है, निश्चय पश्चाताप करने वालों पर वो दया करता है। विपत्ति से बचाती है नम्रता। नम्रता सिर्फ विपत्ति से ही नहीं बचाती है, नम्रता मनुष्य को या कहूंगा कलीसिया को ऊंचा भी उठाती है। ये और एक तरीका है प्रभु का ऊंचा उठाने का। आप ऊंचा उठने के लिए क्या क्या नहीं करते हैं, क्या क्या नहीं करते। ये सिफारिश लेटर दो, साहब का सिफारिश लेटर दो, तो साहब की बातें सुन के आपको प्रमोशन मिल सकता है, सिफारिश सुन के आपको कहीं ना कहीं एडमिशन मिल सकता है। बहुत सारे काम आपके हो सकते हैं। और दुनिया में जीने के लिए, काम करने के लिए, जॉब करने के लिए हम बहुत सारी बातें करते हैं कि ऐसा मैं कुछ करूं जो मैं करता रहूं करता रहूं ताकि मैं ज्यादा पैसा कमाऊंगा, ज्यादा नाम कमाऊंगा। नहीं, वही एक रास्ता बचा हुआ नहीं है मेरे प्यारों। बाइबल कुछ कहती है, और बाइबल जब कहती है तो यह बहुत खास बात है। पढ़े, बहुत प्रसिद्ध है मत्ती रचित सुसमाचार अध्याय पांच, मत्ती रचित सुसमाचार अध्याय पांच और वचन पांच, पांच का पांच ऐसा कहता है, धन्य है वे जो नम्र है, क्योंकि वे पृथ्वी के अधिकारी होंगे। आपको पृथ्वी का अधिकारी बनना, जब तक हम पृथ्वी पे हैं और पृथ्वी के अधिकारी बनना है, पृथ्वी पर राज करना है। दरअसल ये काम प्रभु ने उसी टाइम सौंपा था जब परमेश्वर ने आदम हवा को बनाया था। उनको बोल दिया था कि जाओ तुम सभी चीजों पर राज करो, सबको, सब पर अपना अधिकार करो, पशु पक्षी चीजें ये वो जानवर, सब पर अधिकार रखो। पर वो अधिकार पाप के कारण मनुष्य खो चुका था। अब वो अधिकार दोबारा कैसे मिला? वो अधिकार यीशु मसीह के पास आने के बाद, वो उद्धार पाने के बाद, उद्धार के रास्ता जो नम्रता का रास्ता है उस पर चलने के बाद बाइबल कहती है धन्य है वे जो नम्र है। नम्र क्या बनेंगे? पृथ्वी के अधिकारी बनेंगे। पृथ्वी के अधिकारी का मतलब होता है इस संसार में जो कुछ आपको कमाना है, जो कुछ आपको पाना है और बहुत ऊंचा उठाना है, ये काम प्रभु के हाथ में है। ना आपकी डिग्री आपको ले जा सकती मेरे प्यारों। ऐसा अगर होता तो हमारे पॉलिटिकल लीडर्स को उठा के देख लिए, उनके पास ज्यादा डिग्रियां नहीं है तब भी वे मंत्री है।
तब भी वे बड़े बड़े मंत्री है, है ना। तो एजुकेशन की वजह से मैं ही उठूंगा ये जरूरी नहीं है, मेरी सिफारिश की वजह से मैं उठूंगा ये जरूरी नहीं है, मेरे बल की वजह से, मेरे ताकत की वजह से, मेरे धन की वजह से, मेरी बुद्धिमत्ता की वजह से मेरे लाइफ में काम होंगे ये जरूरी नहीं है। बाइबल रास्ता बता रही है तुम प्रभु के सामने कितने नम्र हो, क्योंकि नम्र बनोगे, नम्र वही रहेंगे, वही लोग पृथ्वी के अधिकारी बनेंगे, अर्थात सब बातों पर वे राज करेंगे, सब बातें उनके अधिकार में आ सकती है, सब बातों पर आप अधिकार जता सकते हो यदि आप संसार में नम्रता का पाठ सीखते हो। देखिए, नम्र बनना बहुत जरूरी है। देखो, बनावटी नम्रता अलग होती है, बनावटी नम्रता अलग होती है, वो एकदम बनावटी है। आप एक्टिंग कर सकते हो नम्र बनने की लोगों के सामने में, हेलो ब्रदर, हेलो सिस्टर, इस प्रकार से आप नम्र बनने की एक्टिंग कर सकते हो। एक्टिंग से काम नहीं चलेगा। परमेश्वर बहुत ही बड़ा हमारा जज जज है, न्यायाधीश है, वो अच्छे अच्छे एक्टरों को पकड़ लेता है। एक्टिंग उसके उसके सामने नहीं चलती है, उसके सामने हृदय का खुलापन, दिल का खुलापन चलता है। वो जांचता है, मनों को जांचने वाला यहोवा है, जांचता है कि ये सचमुच नम्र है। उसने गवाही दी थी नम्रता के विषय में, उसने मूसा के बारे में गवाही दी, उसने यीशु के बारे में गवाही दी। मूसा के बारे में कहा ये मेरा नम्र दास मूसा है। यीशु यीशु के बारे में कहा ये मेरा चुना हुआ मेरा बेटा है। जी हां, नम्रता के बारे में गवाही दिया उसने। आपके और मेरी नम्रता के बारे में परमेश्वर ने गवाही देना चाहिए। और हमारी नम्रता बनावटी ना हो, भीतर से हो, घर से शुरुआत हो नम्रता की, आपके फैमिली से शुरुआत हो, फैमिली मेंबर से शुरुआत हो, जहां आप जॉब करते हो वहां से शुरुआत हो, आपके कलीसिया से शुरुआत हो, आपके सोसाइटी से शुरुआत हो। नम्रता यहां होना चाहिए। जितना आप नम्र बनोगे प्रभु आपको उतना ऊंचा उठाने की बात करता है। ऐसा मैं नहीं, प्रभु का वचन बोलता है। एक और वचन जो याकूब चौथे अध्याय उसके दसवीं आयत में कहा गया है, याकूब James chapter four and verse ten, चौथे अध्याय का दसवां वचन ऐसा कहता है, प्रभु के सामने दीन बनो तो वह तुम्हें शिरोमणि बनाएगा। क्या बात है, क्या बात है प्रभु के वचन में। प्रभु के सामने दीन बनो, किसी और इंसान के सामने हाथ पांव जोड़ने की जरूरत नहीं है। प्रभु के सामने दीन बनो तो शिरोमणि, सिर का मणि, सिर पे लगाने वाला सबसे उत्तम चमकदार मणि मैं तुझे बना सकता हूं। वो जो मुकुट में होता है, वो जो राजमुकुट में होता है, ऐसा मणि मैं तुझे बना सकता हूं। लेकिन शर्त है, प्रभु क्या कहता है कि मेरे सामने तुम पहले दीन बनो। क्या आपको ऊंचा उठना है? क्या आपको प्रमोशंस पाना है? क्या आपको अपने जीवन में बहुत आगे बढ़ना है? आओ प्रभु के पास, प्रभु के पास आओ, उसके पास आकर नम्र बनो। यही नम्रता आपको ऊंचा उठाने वाली है। हालेलुया। नम्रता ऊंचा उठाती नहीं, नम्रता सिखाती भी है। सिखाती मतलब ये एक, एक शिक्षा है, शिक्षा देती है, और शिक्षा लेना चाहिए नम्रता से। यदि जो कोई नम्रता के द्वारा शिक्षा नहीं लेगा वो अपने ऊपर विपत्ति ला सकता है।
सीखने की जरूरत है। एक उदाहरण से मैं आपको ये बात समझाना चाहता हूं, मेरे साथ निकालेंगे दानियल की पुस्तक अध्याय 5, Daniel chapter 5 and verse 22, पांचवा अध्याय का 22वां वचन कुछ इस प्रकार से कहता है, सुनिएगा। प्रभु बात करता है, तो भी हे बेलशस्सर, तू जो उसका पुत्र है और यह सब कुछ जानता था, तो भी तेरा मन नम्र ना हुआ। क्या हुआ? क्या जानना चाहिए था बेलशस्सर ने? बेलशस्सर जो नबूकदनेस्सर का पुत्र था, ऐसा लिखा है कि तेरे पिता का मन फूल उठा था, वो पशु बन चुका था। कैसा प्रभु ने गिरा दिया उसको, कैसा वो बड़ा बड़ा काम करता था, लेकिन तब भी प्रभु ने गिरा दिया अपराधों के कारण, उसके घमंड के कारण, पापों के कारण। लेकिन तूने ने उससे कुछ सीखा नहीं, क्योंकि बेलशस्सर ने क्या किया, बेलशस्सर ने पार्टी लगाई, अपनी रानियां, रखेलियां, दोस्तों को बुलाया और वो सोने चांदी के पात्र बुलाए जो यरूशलेम के मंदिर में थे, और उसने शराब पिया और परमेश्वर का एक हाथ आया और दीवार पर कुछ लिखने लगा, और उसके बाद ये राजा मार डाला गया, मार डाला गया। लेकिन इसका अर्थ क्या है जानने के लिए, जब उसने दानियल को बुलाया तो दानियल ने उसके एक बात समझाया कि तेरे पिता नबूकदनेस्सर के अपराध के कारण तूने सीख लेना चाहिए था। बहुत सारे लोग सीखते नहीं हैं, सीख के नम्र बन जाना चाहिए। जो घटनाएं आपके परिवार में हुई है, जो घटनाएं आपके आसपास में हुई है, जिन घटनाओं के बारे में हम जानते हो कि कितने लोगों ने पाप किया, अपराध किया, बुराई किया, और उन बुराई के कारण उनका जीवन मुश्किलों में आ गया, तकलीफों में आ गया, यातनाओं में आ गया, कैसा उनके पापों के कारण वे नाश हो गए, ये जानते हुए हमने क्या करना चाहिए? हमने सीखना चाहिए, हमने नम्र बनना चाहिए, दीन बनना चाहिए और पश्चातापी बने रहना चाहिए। ये बात नहीं किया उसके बेटे ने, लेकिन उसके बावजूद उसने पाप किया। कई घरों में ऐसा होता है, पहले जो अपराध हुए उसको याद करके वे नम्र नहीं बनते, सीखते नहीं उस घटना से, और इस कारण वे विपत्ति बुलाते हैं और ये बेलशस्सर मार डाला गया। मैं आपको बताना चाहता हूं, नम्रता सिखाती है, बहुत अच्छी ट्रेनर होती नम्रता। आपको नम्र बन जाना चाहिए, घटनाओं से सीख जाना चाहिए। इजरायलियों के साथ जितनी भी घटनाएं हुई वो सब हमारे लिए है, हमें सिखाने के लिए। अगर तब भी हम नहीं सीख रहे हैं तो हम बहुत बड़ी मुश्किल में चल रहे हैं मेरे प्यारों। नम्रता के बारे में एक अंतिम बात बता के मैं समाप्त करना चाहता हूं। नम्रता के बारे में, नम्रता के बारे में बहुत सारी बातें हमने सीखा। हमने सीखा कि ये मनुष्य के लिए आशीष का कारण है। हमने सीखा कि परमेश्वर आपको नम्रता सिखाना चाहता है और कठिनाइयों से भी गुजरने देना देता है जब वो नम्रता सिखाने की बात करता है। हमने सीखा कैसे नम्रता विपत्ति से बचाती है। बड़ी बड़ी विपत्ति आपके ऊपर खड़ी होंगी, लेकिन सिर्फ प्रभु के सामने नम्र बन जाओगे, विपत्तियों से बचा लिए जाओगे। हमने ये भी सीखा अगर नम्र बन जाओगे तो कैसा प्रमोशंस आते, कैसा प्रभु हमें ऊंचा उठाता है। नम्र बनेंगे तो नम्रता हमें शिक्षा देती है। नम्रता के कारण हमें सीखना या घटनाओं के कारण हमें सीख जाना चाहिए, जो बेलशस्सर ने नहीं सीखा।
हमें सीखना चाहिए। एक अंतिम बात बता के मैं समाप्त करना चाहता हूं। नम्रता का एक विरोधी है, नम्रता का एक विरोधी है। इस विरोधी को जब तक आप पांव के नीचे रखोगे तब तक आप विजयी कहलाओगे। लेकिन ये इस पाव में, पाव के नीचे रखे हुए विरोधी को यदि आपने खुला छोड़ दिया तो ये आपको बर्बाद कर देगा। नम्रता का एक कट्टर शत्रु है और उस शत्रु का नाम है घमंड। जी हां, घमंड। नम्रता के शत्रु का नाम है घमंड। मेरे साथ निकालेंगे नीति वचन 18 अध्याय और वचन 12, प्रोवर्ब्स चैप्टर 18 एंड वर्स 12। आठ, अ, 18 अध्याय का 12 वचन ऐसा कहता है, नाश होने से पहले मनुष्य के मन में घमंड और महिमा पाने से पहले नम्रता होती है। नाश होना है तो उसके पहले कौन आता है मेहमान? घमंड। घमंड एक मेहमान है। जब बर्बादी आना तय है तो उसका चिन्ह यह होता है कि पहले घमंड आता है, घमंड के बाद आती है बर्बादी। ये दुश्मन है नम्रता का। यस मेरे प्यारो, इस घमंड को अपने पांव के नीचे ही रखना है, घमंड को चढ़ने नहीं देना है। चाहे आप बहुत बुद्धिमान हो, बहुत एजुकेटेड हो, बहुत पैसा है, बहुत सुंदर है, बहुत प्रतिष्ठा है, बहुत नाम है, कुछ भी हो, इसको घमंड को सिर पे मत नाचने दो, इस घमंड को पांव के तले रख दो। लिखा है नाश होना आपका आ जाएगा तो सबसे पहले घमंड आएगा और घमंड बर्बादी लाएगा, घमंड नाश करेगा। लेकिन लिखा है जो अगर महिमा पाने का टाइम आएगा तो सबसे पहले क्या आएगी? नम्रता। नम्रता आपको महिमा में ले चलेगा, ऊंचाई में ले चलेगा, ऐसा प्रभु का वचन सिखाता है मेरे प्यारो। इसलिए नम्र बनो ताकि परमेश्वर आपको ऊंचा उठाए, आपको महिमा में आगे बढ़ाए मेरे प्यारो। इसलिए इस दुश्मन को, इस शत्रु को हमेशा पाँव के नीचे रखो, घमंड को। अब बहुत सारी बातें हमने नम्रता के बारे में इस थोड़े समय में सीखने का प्रयास किया, क्योंकि ये प्रभु का वास्तविक स्वभाव है नम्रता। आइए उस नम्रता में आगे बढ़े, नम्रता को सीखे, नम्रता का इस्तेमाल करें अपने परिवार में, अपने कलीसिया में, अपने लोगों में, जिसके द्वारा इसके प्रतिफल हम सचमुच देखने वाले बने। आइए हम लोग दुआ करें। सर्वशक्तिमान सर्वसामर्थी पिता परमेश्वर प्रभु जी, आपको हम धन्यवाद करते प्रभु आपकी तमाम दया के लिए। प्रभु, प्रभु हमें नम्र बना। आपका वचन हमें सिखाता है तुम नम्र बनो। हे प्यारे पिता राजा, हमें नम्र बनाइए प्रभु जी। जीवन में नम्र बनाइए, व्यवहार में नम्र बनाइए, कामों में नम्र बनाइए, स्वभाव में नम्र बनाइए। प्रभु आपके सामने लगातार नम्र बने रहे। बड़ी बड़ी विपत्तियां हमारे ऊपर खड़ी है प्रभु, लेकिन हम नम्र बनेंगे तो हमारा प्रभु हमें बचाएगा। प्रभु जी हमें जो हमारे पूर्वजों ने किया, लोगों ने किया, उन बातों से पिता सीखने का मौका दे पिता। हम सीखे और नम्र बन जाए प्रभु जी। हम अनुग्रह मांगते पिता, हम अनुग्रह मांगते पिता, विपत्ति से बचा प्रभु। आहाब जैसे दुष्ट राजा को भी प्रभु आपने दया किया, सचमुच आपकी कितनी दया महान है प्रभु जी। धन्यवाद करते पिता परमेश्वर। प्रभु आपकी नम्रता में ऊंचा उठाती है। हम अपने जीवन में कभी भी अपनी ताकत से, धन से, सामर्थ्य से कभी भी नहीं उठ सकते हैं, लेकिन जब हम नम्र बनेंगे तो हमारा प्रभु हमें ऊंचा उठाएगा। हे प्रभु, हमें नम्र बना ताकि हम ऊंचे उठ सके। पिता सहायता कर, घमंड को आज अपने जीवन से हम उतार फेंकते हैं। हम किसी भी बात का घमंड ना करें प्रभु जी। हमारे नम्रता डाल यीशु राजा, जिसके द्वारा प्रभु हम महिमा में बढ़े, प्रभु के काम में आगे बढ़े। सहायता कर, अपनी महिमा के लिए हमारा इस्तेमाल कर। धन्यवाद स्तुति करते हैं, धन्यवाद के साथ उद्धारकर्ता प्रभु यीशु के नाम से प्रार्थना मांगते हैं, आमीन। आशा करता हूं आज के संदेश के द्वारा आपने आशीष प्राप्त किया है। यदि सचमुच आपने आशीष प्राप्त किया है तो इस संदेश को दूसरों के साथ शेयर कीजिए और हमारे दूसरे भी संदेशों को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाइएगा। और हाँ, यीशु पर विश्वास करना ना छोड़े, वो आपको आशीषमय स्थानों की ओर आगे ले जाएगा। God bless you all.